जी Sir sir पहले डी माइनस वन होता है, जिसमें एक दिन पहले कस्टमर को रिमाइंड करवाया जाता है, बताया जाता है और उसमें भी जस्ट जो लोग होते हैं जिन्होंने पे करना होता है, वो काफ़ी लोग पे कर देते हैं। उसमें हंड्रेड केस हमें दिए जाते हैं, उसमें से हमने पैंतीस लोगों से लोन जो है वो रिकवर करवाना होता है। उसके बाद डी ज़ीरो आता है। डी ज़ीरो के अंदर sir almost thirty five cases होते हैं, मे बी फिफ्टी केसेस होते हैं। तो उसके अंदर से हमें वो वो दिन होता है जिस दिन कस्टमर का प्रॉमिस टू पे होता है, जिस दिन उसका डे होता है पे करने का। तो उस दिन उन केसेस में से हमें अगर फिफ्टी हैं तो ऑलमोस्ट थर्टी फाइव हमें निकालने होते हैं। तो अगर थर्टी फाइव टू थर्टी का टारगेट होता है डेली, तो इस तरह सर थर्टी फाइव हैं तो उसमें से दस या चौदह चौदह का केस, चौदह का टारगेट होता है। उसके बाद एस वन होता है जिसमें एक दिन पुराने होते हैं। ज़्यादा जो सर टॉर्चर किया जाता है ना वो डी ज़ीरो या एस वन में किया जाता है। उसके बाद एस वन से एस वन में क्या होता है, एस वन में चौदह केसेस हैं तो उनमें से आपको सात निकालने होते हैं, मतलब हाफ निकालना होता है। उसके बाद एस टू आता है। एस टू में सर एस वन में वो केस रहते हैं जो एक दिन से लेके पाँच दिन पुराने तक होते हैं, पाँच से छः दिन पुराने। उसके बाद एस टू में सात दिन पुराने केस आते हैं, सात दिन से चौदह दिन तक वहाँ पे केस रहते हैं। वहाँ पे भी इसी तरह का टारगेट दिया जाता है लोगों को कि आप इनसे इतने बंदे हैं, इनसे से निकालना है वरना आपको नौकरी से निकाल देंगे हम लोग। तो उसके बाद सर आता है दूसरा एम वन। एम वन में सर एक इकतीस दिन पुराने लोग होते हैं, सोलह से आ, मतलब सोलह दिन से लेके इकतीस दिन पुराने तक केस होते हैं एम वन में। उसके बाद एम टू में सर थर्टी डेज से लेके वन एटी डेज़ तक होते हैं एम टू में। तो इस तरह इनसे रिकवरीज करवाई जाती है। एम वन में सिर्फ आपने दो पेमेंट्स निकलवानी होती हैं डेली की फाइव फाइव थाउजेंड की I N R की, और एस टू उसमें एम टू में आपको सिर्फ एक पेमेंट निकालनी होती है फाइव थाउजेंड की।
हमें बताया गया Recovery Agent के द्वारा जो हमने पूछा था कि कैसे आप लोग काम करते हो, कैसे कैसे लेवल्स पे होता है, तो आगे और भी जो रिकॉर्डिंग्स हैं वो अपलोड होंगी, तो आप बने रहिएगा और वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, लाइक करें। बहुत ही नॉलेजेबल आपको नॉलेज मिलने जा रहा है, क्योंकि हमने ये रिकॉर्डिंग्स इनसे बात अपना समय इसलिए दिया जिससे कि आपके साथ शेयर कर सके और आपको हेल्प मिल सके। तो चैनल को जितना हो सके आप Subscribe करें, सपोर्ट करें। अगर आप भी इस फेक Loan App में फंसे हुए हैं, चाहे वो टका पॉट हो, टका मॉल हो, लाइटनिंग रुपी हो, herorupee हो, हुगो Loan App हो, कैश पॉकेट हो या मनी ऐप हो, किसी भी फेक ऐप से आपके अकाउंट में पैसे आ गए हैं, क्रेजी मंकी हो, और अब ये आपको परेशान कर रहे हैं, पेमेंट करने के बावजूद ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं, कैसे बचना है आपको, अपने बचाव में क्या प्रिवेंटिव स्टेप लेना है जिससे ना कांटेक्ट में बदनामी का डर, ना इनको पैसे देने का, ना ही कहीं से परेशान होने का, में न्यूड फोटो या इमेज जाने का, इनके अगेंस्ट कहाँ कंप्लेन करना है, अपने बचाव में क्या क्या स्टेप्स लेने हैं, वो सारा कुछ आपको बताया जाएगा, एडवाइस किया जाएगा। तो जिस भी ऐप से परेशान है, ऐप का नाम, प्रॉब्लम व्हाट्सअप करें, हेल्प लें। वीडियो को जितना हो सके लाइक करें, बाकी लोगों के साथ शेयर करें, उन्हें भी अवेयर को बिल्कुल आप Subscribe करें, सपोर्ट करें, जिससे कि आप जुड़े रहें हमारे साथ।